तो हेलो फ्रेंड्स, क्या हालचाल। Today we are going to talk about gaseousexchange, chapter number 1 of biology matric book. तो इसमें हम पढ़ेंगे gaseousexchange के गैसेस कैसे कैसे एक्सचेंज होती हैं एनिमल्स में, प्लांट्स वगैरह में, और किससे प्रोसेसेस और कौन से ऑर्गन्स इन्वॉल्व होते हैं इसके साथ। तो let's start the chapter 1। तो फर्स्ट टॉपिक आ जाता है इंट्रोडक्शन की। इंट्रोडक्शन में बेसिकली ये बताया गया है कि हर लिविंग ऑर्गेनिजम्स को जीने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए ऑक्सीजन चाहिए होती है, और उसको जो होता है वो ऑक्सीजन की जगह वो एक गैस खारिज करता है जिसे कहते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। तो उसे वो खारिज करनी पड़ती है। तो वो कुछ जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि पानी में रहते हैं वो पानी में खारिज करते हैं और पानी से लेते हैं, और जो टेरेस्ट्रियल होते हैं वो हवा में ही छोड़ देते हैं वो गैसेस को। अब यही बात कर रहा है कि जो है यहाँ पर फोटो से फोटो ऑटोट्रॉफ्स वगैरह हैं वो कैसे गैसेस एक्सचेंज करते हैं, ये इंट्रोडक्शन है बेसिकली। अब ये बताया, अब gaseousexchangeinplants start है हमारा। तो gaseousexchangeinplants से बेसिकली तो प्लांट जो है ऑटोट्रॉफिक होता है, वो अपनी ग़िज़ा खुद बनाते हैं। पहला पॉइंट ये आप नोट करें, जो है वो फोटोसिंथेसिस ऑर्गेनिज्म है प्लांट और अपनी ग़िज़ा खुद बनाते हैं। दोपहर को वो करते हैं फोटोसिंथेसिस और रात को करते हैं वो रेस्पिरेशन। अब बेसिकली वो कर तो रहे होते हैं दोपहर में भी रेस्पिरेशन, बट जो हम इसको डील करें, हमें इतनी डीप में नहीं जाना, तो बेसिकली मैं बता रहा हूँ कि फोटोसिंथेसिस। अब फोटोसिंथेसिस में वो जो होते हैं कुछ प्रोडक्ट, कुछ जो हैं कंपाउंड्स लेते हैं हमारे जो एनवायरनमेंट से, वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड और कुछ और मालिक्यूल्स वगैरह से, वो जो होता है वाटर एंड कार्बन डाइऑक्साइड से बनाता है एक ऑर्गेनिक मालिक्यूल एनर्जी का, जिसे कहते हैं हम ग्लूकोज। तो वो जो ग्लूकोज होता है वो ये बनाते हैं। तो इस प्रोसेस में ये कार्बन डाइऑक्साइड लेता है यानी एनवायरनमेंट से और ऑक्सीजन को रिलीज़ करता है, क्योंकि ये जो रिजल्ट में जो होता है प्रोडक्ट के ग्लूकोज के साथ क्या आता है, ऑक्सीजन भी आती है, तो वो उसको जो है हमारे एक्सक्रीट आउट कर देता है हमारे जो ईयर में। तो बेसिकली दोपहर में यही होता है। और रात में जो होता है ये ऑक्सीजन को लेता है जो है रेस्पिरेशन के लिए, सेलुलर रेस्पिरेशन जो होती है, एरोबिक रेस्पिरेशन में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में होती चाहिए होती है ऑक्सीजन, ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन होती है। तो वहाँ पर ये इस्तेमाल करता है क्या, ऑक्सीजन को, और एटीपी का मालिक्यूल बनता है और उसके साथ जो है वेस्ट प्रोडक्ट में बनती है कार्बन डाइऑक्साइड, तो वो रिलीज़ कर देता है रात को। तो ये जो सारे प्रोसेस होते हैं इनको जो है हमें ही डील करना होता है। तो ये जो होता है ये सारी की सारी चीज़ें एक लीव से होती हैं, कुछ स्पेशल टाइप के लीव्स होते हैं, ओपनिंग होती है लीव्स में, उसे कहते हैं स्टोमेटा। तो ये जो होती है the root और जो स्टीम होती है वो जो होता है रेस्पिरेशन के लिए गैसेस को एक्सचेंज करते हैं, बट लीव्स में जो होते हैं स्टोमेटा एक छोटे छोटे छेद होते हैं, वहाँ से गैसेस का एक्सचेंज होता है। तो अब इन्होंने जो है नीचे कुछ यहाँ पर डिफरेंस दिया हुआ है फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन का, जो कि हम ऑलरेडी क्लास 9 में पढ़ चुके थे, बट यहाँ पर मैं रिवाइज कर देता हूँ। बेसिकली फोटोसिंथेसिस एनाबॉलिक प्रोसेस, यहाँ पर सिंथेसिस होते हैं कुछ छोटे छोटे जो होते हैं सब्सटेंसेस जो कि होते हैं आपस में अटैच होती हैं और एक बड़ा कॉम्प्लेक्स मालिक्यूल बनाती हैं, सब्सटेंस बनाती हैं।
ये कैटाबॉलिक है, ये ये इसमें जो होती है ग्लूकोज का ब्रेक डाउन होता है इनटू पायरुवेट एसिड, फिर एसिटाइल को ए में होता है, मतलब ये ब्रेक डाउन हो रहा है। लार्ज कॉम्प्लेक्स मालिक्यूल जो हो रहे हैं ब्रेक हो रहे हैं सिंपलर मालिक्यूल्स में, तो ये कैटाबॉलिक प्रोसेस है। तो यहाँ पर नंबर दूसरा point synthesis of food from simple and organic. अब यहाँ से जुड़ती हैं चीज़ें, छोटे छोटे सिंपल चीज़ों में से एक फूड बनता है <coughs> कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर से, दोनों मिली और ग्लूकोज बन गया। Breaking down of food into inorganic substances. अब इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में हम ग्लूकोज, फूड को ग्लूकोज को हम ब्रेक डाउन करते हैं इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में, पायरुवेट वगैरह। पायरुवेट के बाद जो होता है हमारा एसिटाइल कोए के बाद एटीपी। अब ये जो होता है इनऑर्गेनिक चीज़ों में से हम करते हैं। अब यहाँ से होता है ये जो होता है फोटोसिंथेसिस रिक्वायर्स लाइट एनर्जी। अब फोटोसिंथेसिस को लाइट चाहिए होती है, सनलाइट, जिससे जो वो प्रोसेस होता है डे टाइम पर। रेस्पिरेशन में कोई लाइट नहीं चाहिए होती। ये फोटोसिंथेसिस प्लांट्स में होती है। इन्होंने कहा लिखा है अकर्स इन प्लांट्स, भाई प्लांट्स में नहीं होती, बैक्टीरिया में भी होती है और बहुत सारे दूसरे ऑर्गेनिज्म में भी होती है। ये गलत लिखा हुआ है चौथा number point, occurs in plants ETC, या उन्होंने नाम देख के छोड़ देता। Occurs in I dot E I dash लगा के प्लांट्स देखता, भाई दूसरों में भी होती है, गलत पॉइंट है। Occurs in all living organism respiration सही है, तमाम के तमाम ऑर्गेनिज्म में होती है, क्योंकि ब्रेक डाउन ऑफ फूड ये सारा माइटोकॉन्ड्रिया में होता है काम और साइटोसोल में। Uses carbon dioxide gas, photosynthesis में हम कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करते हैं, साथ वाटर को भी यूज़ करते हैं। अब रेस्पिरेशन जो होती है ऑक्सीजन को यूज़ करते हैं, जब हम फॉस्फो ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन करते हैं तब, बट रेस्पिरेशन जो होती है हमेशा ऑक्सीजन को यूज़ नहीं की, किया जाता। अब जो कि एरोब इन एरोबिक एरोबिक जो होती है उसमें हम नहीं करते हैं। अब यहाँ पर आ गया रिलीज ऑक्सीजन गैस, सही है। फोटोसिंथेसिस हमें जो है प्रोडक्ट के साथ ग्लूकोज के साथ ऑक्सीजन भी मिलती है एक्स्ट्रा में, और एस्पिरेशन में हमें जो होती है कार्बन डाइऑक्साइड मिलती है, जो होता है ऑक्सीजन आगे कार्बन के साथ ऑक्सीडेटिव फास्फोराइलेशन में अटैच होती है। अब सातवां पॉइंट है takes place during day time, ये दिन के वक्त होता है। ये हंड्रेड परसेंट जो है गलत है सेंटेंस। अब आप पूछो कैसे, मैं आपको बताता हूँ। अब दिन का टाइम है फॉर सपोज, और घने बादल छाए हुए हैं आसमान में और सूरज की रोशनी नहीं है, क्या वो फोटोसिंथेसिस कर पाएगा प्लांट? नहीं। अब यहाँ पर होना चाहिए take place when sunlight is available, जब सनलाइट अवेलेबल हो, दिन के वक्त में नहीं करता, जब जो होता है सनलाइट अवेलेबल होती है। दिन भर शायद कभी कभी आपने देखा हो कि सूरज हो, होता ही नहीं है, निकला होता है, बहुत घने बादलों के पीछे होता है, अब उस वक्त नहीं होती। ये सेंटेंस गलत है और मैंने आपको प्रूफ कर दिया है। Takes place all the times, तो ये हर वक्त होती रहती है। क्लोरोफिल इज़ रिक्वायर्ड, अब फोटोसिंथेसिस क्लोरोफिल चाहिए होता है और रेस्पिरेशन में क्लोरोफिल नहीं चाहिए होता है, तो यही था डिफरेंस। अब नेक्स्ट आ जाता है स्टोमेटा। अब जो है हमारा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है जिसे कहते हैं stomata. Stomata basically first of all तो हम वर्डिंग पे जाएँ कि वर्ड स्टोमाटा क्या है।
जो है वर्ड जो स्टोमाटा एक प्लूरल वर्ड है वर्ड है किसका? स्ट्रोमा का। स्ट्रोमा एक सिंगुलर वर्ड है। स्ट्रोमा जो होता है प्लांट एक छेद को हम कहते हैं स्ट्रोमा। अब जब ज़्यादा छेद होंगे दस बारह, तब हम उसे कहेंगे स्ट्रोमाटा। मतलब एक प्लूरल फॉर्म है स्ट्रोमा की, सिंगुलर होता है स्ट्रोमा। और उसको हम कहते हैं माउथ, जिसके मायने होते हैं माउथ, यानी माउथ मुंह बंद होता है, हम खोलते हैं, आ खुला और फिर हमने बंद कर दिया, ऐसे ओपनिंग होती है, बंद होती है, खुल खुलती है, अब उसकी टर्जिडिटी की वजह से। तो बेसिकली ये जो होती है माइक्रोस्कोपिक ओपनिंग्स होती हैं, बहुत ज़्यादा छोटी होती हैं, हमें नज़र नहीं आती आम आँख से, माइक्रोस्कोपिक होती हैं। ये जो होता है, जो लीफ होते हैं उसकी जो है एक इसके लेयर होती है, उसको कहते हैं एपिडर्मिस, उसमें होती हैं। अब ये जो ओपनिंग्स होती हैं इसके थ्रू जो होता है हमारा जो सेल होता है वो एनवायरनमेंट से गैसेस का एक्सचेंज करता है और गैसेस को रिलीज़ करता है। तो बेसिकली ये जो एक स्ट्रोमा की बात करें, एक स्ट्रोमा जो होती है स्लिट लाइक ओपनिंग होती है जो कि दो स्पेशल सेल्स गार्ड सेल्स से बनी हुई होती है। अब दो गार्ड सेल्स होते हैं, अब गार्ड सेल्स की स्पेसिफिकेशन क्या है, इन लोगों के पास क्लोरोफिल होता है। अब क्लोरोफिल होता है तो आपको पता है फोटोसिंथेसिस भी होती होगी। अब ये जो होता है उन लोगों के पास सेल वाल भी होती है। अब ये सेल वाल जो होती है, अब उसी सेल वाल की वजह से ही ये खुलता है और बंद होता है। इसकी जो ओपनिंग और क्लोजिंग के लिए दो थ्योरीज प्रपोज की गई हैं। एक होती है पोटेशियम आयन कंसंट्रेशन और दूसरी होती है शुगर शुगर कंसंट्रेशन। अब ये दो थ्योरीज है, हमारी बुक में नहीं है तो हमें कोई इंटरेस्ट नहीं है इसको पढ़ने में। तो बेसिकली ये जो दो थ्योरीज होती हैं, अब इसको इस, इसको एक्सप्लेन करती हैं कि क्यों खुलता है और किस वजह से खुलता है। तो बेसिकली हमारे पास कुछ टॉपिक नहीं है इसके पास, तो हम इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं रखेंगे। तो अगर आप में इंटरेस्ट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, फिर हम बना सकते हैं वीडियो। तो बेसिकली ये जो होती हैं सेल का वो क्लोरोफिल होता है इन्हों के पास, तो ये क्या करते हैं फोटोसिंथेसिस। अब ये दिन के वक्त ना ये प्रोसेस हो रहा होता है फोटोसिंथेसिस का, गैसेस का एक्सचेंज जो होता है हाई लेवल पर हो रहा होता है, बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा तगड़ा हो रहा होता है। तो उस तगड़ा जो रिलीजिंग और एक्सचेंज के गैसेस की वजह से ज़्यादा खुला हुआ होता है। और जब रात का वक्त आता है, शाम के वक्त फोटोसिंथेसिस होने लगती है बंद, तो ये गार्ड सेल होते हैं लगते हैं बंद, क्योंकि जो होती हैं गार्ड सेल के अंदर जो होता है कुछ फोटोसिंथेसिस हो रही होती है और ग्लूकोज वगैरह बन रहे होते हैं, तो उसकी वजह से पानी वगैरह की जो कंसनट्रेशन होती है कम हो जाती है, तो उसकी वजह से खुल जाता है। और जब एटीपी बनना बंद हो जाती, ग्लूकोज सॉरी सॉरी ग्लूकोज बनना जब हो जाती है बंद, तो ये जो होता है बंद हो जाता है। तो बेसिकली यही चीज़ें होती हैं इसके साथ। तो हमारे पास कोई इसका टॉपिक नहीं है तो हम नहीं पढ़ेंगे ये। अगर आपके पास टॉपिक आ जाए तो ये जो दो थ्योरीज हैं हम इसमें आपको बिल्कुल एक्सप्लेन करेंगे कि क्या है ये थ्योरीज। तो बेसिकली ये जो होता है इनका जो प्रोसेस होता है, ये ऑक्सीजन को जो होती हैं छोड़ती हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को लेती हैं, कभी कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ती हैं और ऑक्सीजन को लेती हैं। तो बेसिकली यही प्रोसेस होता है स्टोमाटा का। तो इसी से ही जो होती है gaseousexchange होता है प्लांट्स का। तो ये हमारा टॉपिक हो गया क्लियर। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में जो कि है गैसेस एक्सचेंज इन एनिमल्स।